नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की जाइकवा आई जॉप का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, जाइकवा आई जॉप को आखों में कैसे डालना चाहिए, और जाइकवा आई जॉप की वज़से क्या रखनी चाहिए, जाइकवा आई जॉप का उप्योग आखों में सुखापन यानी आखों की जाइनेस को ठीक करने के लिए जाइकवा आई जॉप का उप्योग किया जाता है, इसके अलावा आखों में कोई चोट लगने पर या आखों में कोई इंफेक्शन होने पर भी जाएक्वा आईड्रॉप को आखों में डालने की सला दे सकते हैं. क्योंकि जाएक्वा आईड्रॉप आखों में जलन और खुजली होने से बचाव करती हैं और आखों में नमी को बनाए रखती हैं. जाएक्वा आईड्रॉप में आर्टिफिसियल आसू होते हैं जो हमारी आखों में नमी को बनाए रखते हैं और आखों में इनफेक्शन को होने से रोकते हैं. आखों की लेसिक सर्जरी या कैटरैक्ट सर्जरी होने के बाद भी डॉक्टर आखों में सुखापन और इनफेक् पढ़ जाना, आखों में भारीपन महसूस होना, आखों में किर्किरी महसूस होना, थोड़ा सा काम करने पर ही आखों में ठकान होना, पढ़ने या कंप्यूटर पर काम करने में परेशानी होना, आखों में या आखों के आसपास चिपचिपे म्युकस का जमाफ होना आधी लक जाइक्वा आई जॉप को आखों में डालने के बाद आखों की दृष्टी कुछ समय के लिए धुंदली हो सकती है। कितनी बार आखों में डालना recommended होता है। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर जाइक्वा आई जॉप को दिन में तीन से लेकर चार बार आखों में डालने की सलाह देते हैं। लेकिन जायकवा आई जॉप की डोज उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको जायकवा आई जॉप को आखों में डालने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि जायकवा आई जॉप को आखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। जायकवा आई जॉप को आखों में डालने के बाद जायकवा आई जॉप के धककन को तुरंत ही बंद कर देना चाहिए। और जायकवा आई जॉप की बोतल की चोच को कभी भी उंगली या हाथ से नहीं छुना चाहिए। क्योंकि ऐसा करने की वजह से आखों में infection हो सकता है जायक्वा आई जॉप प्रेगनेंट महिलाओं और गर्प में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी जायक्वा आई जॉप का उप्योग करना सुरक्षित है इसलिए जरूरत पढ़ने पर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को जायक्वा आई जॉप को आखों में डालने की सला दे सकती है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका जायकवा आई जौप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.